आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। नवनिर्मित संसद भवन कल राष्ट्र को समर्पित करेंगे प्रधानमंत्री NARENDRAMODI. भारत अब विश्व की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, कहा केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने। नगरीय विकास योजनाओं के सफल क्रियान्वयन पर मध्यप्रदेश को मिले तीन स्कॉच अवार्ड और राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण एनआईए ने जबलपुर में की छापेमार कार्रवाई, आरोपियों से पूछताछ जारी। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI नवनिर्मित संसद भवन कल 28 मई को राष्ट्र को समर्पित करेंगे। ये भवन वास्तुकला का उत्कृष्ट उदाहरण है तथा राष्ट्र की प्रगति का गौरवशाली प्रतीक है। इसकी आंतरिक साज सज्जा देश की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को दर्शाती है। अत्याधुनिक तकनीक वाले इस भवन में संसद सदस्यों को निर्बाध कनेक्टिविटी मिलेगी और उनकी कार्यकुशलता में वृद्धि होगी। नए संसद भवन में लोकसभा में सदस्यों को बैठने की क्षमता बढ़ाकर आठ सौ अठासी कर दी गई है। राज्यसभा कक्ष में तीन सौ चौरासी सदस्यों के बैठने की व्यवस्था है। समिति कक्षों में व्यवस्थित चर्चा और विचार विमर्श के लिए उन्नत तकनीक का उपयोग किया गया है। ज्ञानार्जन के लिए नए संसद भवन में विशाल पुस्तकालय है, जिसका उपयोग संसद सदस्य और शोधकर्ता कर सकेंगे। पर्यावरण अनुकूल होने के कारण इस भवन को प्लेटिनियम रेटिंग दी गई है। आज एक ट्वीट में प्रधानमंत्री ने कई संसद के लिए लोगों की जबरदस्त प्रतिक्रिया पर प्रसन्नता व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र का ये नया प्रतीक और अधिक जोश के साथ लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए लगन से काम करता रहेगा। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में भारत ने अपनी मजबूत उपस्थिति दर्ज की है और अब भारत विश्व की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश बन गया है। श्री वैष्णव ने आज नईदिल्ली में एक राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन करते हुए ये बात कही। सम्मेलन का विषय है नौ साल सेवा, सुशासन और गरीब कल्याण। सम्मेलन के उद्घाटन अवसर पर सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर तथा सूचना और प्रसारण राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन भी उपस्थित रहे। इस अवसर पर सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा कि सरकार ने पिछले नौ वर्षों में जन कल्याण के कई उपाय किए हैं। उन्होंने कहा कि सरकार विकास और कल्याणकारी स्कीमों का लाभ समाज के सबसे वंचित तबके तक पहुंचाने के लिए निरंतर कार्यरत है, जिससे लोगों के लिए जीवन यापन आसान हुआ है। वहीं दूसरी ओर आज एक ट्वीट संदेश में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने सरकार की नौ वर्ष की उपलब्धियों के लिए नागरिकों द्वारा सराहना किए जाने पर आभार व्यक्त किया है। उन्होंने सरकार की उपलब्धियों का श्रेय लोगों के जनादेश से मिली स्थिरता और अटूट समर्थन को दिया।
नगरीय विकास और म्युनिसिपल गवर्नेंस के लिए मध्यप्रदेश को तीन स्कॉच अवार्ड प्रदान किए गए हैं। She launch महिला सुविधा गृह बनाने के लिए Sagar smart city, Dharmapuri sewage परियोजना के बेहतर प्रबंधन के लिए Madhya Pradesh urban development company और प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी में उल्लेखनीय कार्य करने के लिए नगरीय विकास एवं आवास विभाग को सिल्वर स्कॉच अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। नईदिल्ली में आज आयुक्त नगरीय प्रशासन एवं विकास भरत यादव, प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के राज्य मिशन संचालक सत्येंद्र सिंह तथा अपर आयुक्त श्रीमती रुचिका चौहान ने पुरस्कार प्राप्त किए। उल्लेखनीय है कि मध्यप्रदेश को अक्टूबर 2022 में प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला दूसरा राज्य तथा अन्य योजनाओं से अभिसरण, प्रचार प्रसार गतिविधियों का संचालन एवं राज्य स्तरीय तकनीकी प्रकोष्ठ के प्रदर्शन में भी सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला था। इसके साथ ही गोहद और जोबट सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाली नगर पालिका और नगर परिषद तथा देवास सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला दूसरा नगर निगम का पुरस्कार भी केंद्र सरकार द्वारा प्रदान किया गया था। इसके पूर्व जनवरी 2021 में मध्यप्रदेश को प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के क्रियान्वयन के लिए सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य का दूसरा पुरस्कार और अन्य श्रेणी में तीन पुरस्कार, इस प्रकार कुल चार पुरस्कार केंद्रीय आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा प्रदान किए गए थे। समाचारों में वक्त है अब एक छोटे से अंतराल का। अंतराल के बाद फिर आपका स्वागत है। राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण एनआईए ने जबलपुर में एक वकील के कार्यालय सहित तेरह स्थानों पर छापेमारी की है। इस बारे में पेश है हमारे संवाददाता की एक रिपोर्ट।
दिल्ली और भोपाल से आई दर्जन भर अधिकारियों और करीब 200 पुलिसकर्मियों की एनआईए टीम ने जबलपुर के बड़ी ओमती सहित कई इलाकों में छापेमारी की। एनआईए ने शहर के वरिष्ठ वकील ए उस्मानी और हिस्ट्री शीटर अब्दुल रज्जाक के ठिकानों पर छापे मारे हैं। जानकारी के मुताबिक एनआईए की टीम ने छापेमारी के दौरान राष्ट्रीय सुरक्षा और आतंकी फंडिंग से जुड़े मामलों में कई लोगों को हिरासत में भी लिया है तथा हथियार सहित संदिग्ध सामग्री भी बरामद की है। फिलहाल इस कार्रवाई पर स्थानीय पुलिस या एनआईए की ओर से कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया गया है। गौरतलब है कि एनआईए ने हाल ही में राज्यव्यापी कार्रवाई करते हुए खंडवा, बड़वानी, सिवनी, भिंड में छापेमारी कर संदिग्ध गतिविधियों में लिप्त कुछ लोगों को पकड़ा था। आज की छापेमारी को भी उसी जांच से जोड़कर देखा जा रहा है। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
मध्यप्रदेश के प्रतिष्ठित राज्य खेल पुरस्कार के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इनमें एकलव्य विक्रम, विश्वामित्र, स्वर्गीय प्रभाष जोशी एवं लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार 2023 शामिल है। इन पुरस्कारों के लिए खिलाड़ी एक जून से 31 जुलाई के मध्य ऑनलाइन आवेदन जमा कर सकते हैं। ये खेल पुरस्कार विगत एक अप्रैल 2018 से 31 मार्च 2023 की अवधि में अर्जित खेल उपलब्धियों के आधार पर प्रदान किए जाएंगे। समुद्र, जमीन एवं वायु आधारित साहसिक खेल के खिलाड़ी भी विक्रम एवं एकलव्य पुरस्कार के लिए आवेदन कर सकते हैं।
तीसरे खेलो INDIA विश्वविद्यालय खेल में कुश्ती की स्पर्धाएँ आज से वाराणसी में आईआईटी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय मैदान में शुरू हो गई हैं। इनमें देश भर के विश्वविद्यालयों में से सौ से अधिक पहलवान हिस्सा ले रहे हैं। कुश्ती की स्पर्धाएँ सोमवार तक चलेंगी। उसके बाद तीन जून तक योगासन की स्पर्धाएँ होंगी। तैराकी, कबड्डी और बास्केटबॉल की स्पर्धाएँ गौतम बुद्ध नगर में आयोजित की जा रही हैं। खेलो INDIA विश्वविद्यालय खेल उत्तर प्रदेश में चार स्थानों गौतम बुद्ध नगर, वाराणसी, लखनऊ और गोरखपुर में आयोजित किए जा रहे हैं। नौकायन की स्पर्धाएँ गोरखपुर में होंगी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI तीन जून को वाराणसी में समापन समारोह में शामिल होंगे। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुरैना शहर के निवासी कुलदीप डंडोतिया ने साउथ अफ्रीका में विश्व बेंच प्रेस चैंपियनशिप में रजत पदक हासिल किया है। उन्हें मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बधाई दी। शासकीय दृष्टिबाधित उच्चतर माध्यमिक विद्यालय जबलपुर में आज पूर्व छात्रों का मिलन समारोह आयोजित किया गया, जिसमें देश के विभिन्न राज्यों से आए दृष्टिबाधित पूर्व छात्रों ने भाग लिया। कार्यक्रम के दौरान पूर्व शिक्षकों के डॉक्टर के are Savlok, Shrimati के बी सबलोक और शिवमंगल त्रिपाठी का शॉल श्रीफल से सम्मान किया गया। शिवपुरी जिले की खनिया थाना पुलिस ने आज अवैध हथियार बेचने वाले एक गिरोह के सदस्य को पकड़ा है। शहडोल जिले में शासकीय उचित मूल्य की दुकान से राशन लेने वाले हितग्राहियों को मोबाइल सीडिंग व ई केवाईसी कराना अनिवार्य कर दिया गया है। ऐसा न कराने वाले उपभोक्ताओं के राशन वितरण पर प्रतिबंध लगाया गया है। इंदौर नगर निगम इंदौर गौरव महोत्सव के तहत 28 मई को जनभागीदारी से शहर के सभी पिचासी वार्डो में स्वच्छता अभियान चलाएगा। राष्ट्रीय पल्स पोलियो कार्यक्रम के तहत कटनी जिले में भी जन्म से लेकर पांच वर्ष तक के बच्चों को कल से 30 मई तक पौने दो लाख ननिहालों को पोलियो रोधी दवा पिलाई जाएगी। पल्स पोलियो अभियान के तहत जिले में कुल एक हजार छह सौ सत्तर पोलियो बूथ बनाए जा रहे हैं। छिंदवाड़ा में इंडो नेपाल क्योकुशिनकाई जूडो अंतर्राष्ट्रीय ओपन कराटे चैंपियनशिप का आयोजन विगत दिनों किया गया, जिसमें स्थानीय विद्यार्थियों ने मेडल जीते और मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के अंतर्गत धार जिले में तीन लाख बयासी हजार चार सौ बाईस लाडली बहना द्वारा पंजीयन किया गया है। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।